Assalamualaikum everyone कैसे हैं आप सब मैं हूँ Kabir Rajput and welcome back to my another vlog तो guys I know a title देकर आपको पता चल ही गया होगा कि इस वीडियो में मैं बात करूँगा Egypt के visa के about के Egypt का visa मुझे कैसे मिला और साथ ही मैं ये बताऊँगा आपको कि इसके लिए कुन कुन से documents चाहिए कितनी fees लगती है and कितने दिन में visa grant हो जाता है सबसे पहले तो अगर आप new है इस channel में तो guys please subscribe my channel और bell icon को click करना मत भूलेगा तांकि मेरी वीडियो आपको time पर मिले और आप इससे फाइदा उठा सकें तो चले बात करते हैं सबसे पहले documents की well सबसे पहले आपको आपके passport, original passport की copy चाहिए और passport make sure कि आपका six month valid हो second आपको आपके visa की copy चाहिए I know आप में से बहुत से लोग confused हो जाते हैं क्योंकि visa आजकल जो है paste नहीं होरा passport की उपर तो उसमें गबराने की बात नहीं है आप सिधा ICP app install करो उसमें login करो आप प्रिंट आउड भी निगाल सकते हैं तो फस्ट आपको passport copy, second visa copy third आपको NOC चाहिए आपकी company से जिस company में आप काम कर रहे हो and make sure कि उस NOC में mention हो आपकी salary, आपकी designation और कितने अरसे से आप उस company में काम कर रहे हो ये तीन चीज़े mention हो proper signature and stem के साथ fourth bank statement bank statement अगर आपको profession जो है high designation है for example आप manager हो उसमें आपको bank statement लगाने की जरूत नहीं है Egypt के लिए simply आप ये तीन documents submit करो और last में एक form मिलता है वो submit करो तो आपका visa लगजेगा but अगर visa profession low है, low category है तब आपको three month की statement must लगानी पड़ेगे and the fourth one आपको एक form मिलेगा पहले था कि ये Egypt Consulate से एक form मिलता था जो कि जब आप Egypt Consulate में जाते थे तो एक manually farm आपको fill करना पड़ता था वहाँ पे but अभी ऐसा नहीं अभी उन्होंने change कर दी है अभी उनकी website से आपको एक form मिलेगा visa application form जो आपको fill करना है fill उस मिलता कुछ खास नहीं है आपको अपको अपना नाम लिखना है नेशनलिटी पासपोर्ट नंबर और Egypt में जहां पे आप स्टे कर रहे हो उस होटल का नाम आपको लिखना है बस signature करना है अपने and that's it वो form आपको fill करना है यह तीन से चार documents है ज्यादा भी नहीं है passport copy, visa copy and the third NOC, bank statement अगर low designation का visa है आपका और last में visa application form तो यह होगे, पांच होगे पांच documents आपको चाहिए आप यह document पकड़ो लेके जाओ सीधा Egypt Consulate जो के exit 1 में है address वगारा मैं नीचे description में डाल दूँगा वहाँ से देख लेना वहाँ पे जाओ और सीधा अंदर जाके अपने document submit करवा दो इसकी जो fees है वो है 110 दिरम that's it मैं अपना experience आपको बता दूँ कि जब मैं यह document अकटे करके आगया था Consulate तो जैसे ही मैं अंदर एंटर हुआ हूँ Consulate के उन्हें मुझे token दिया है और मैंने एक minute wait किया है मेरा number आ गया था जैसे ही मैं counter पे गया हूँ अपने document दी है उन्हें मेरे document proper तरीके से भी चेक नहीं किये passport पकड़ा उन्हें और उन्हें मुझे बोला कि आप pay कर दो and one more thing कि आप cash पे नहीं कर सकते buy card ही आपको pay करना पड़ेगा तो make sure के card बगएर आप लेके जाएं साथ और second बस तकरीबन तीन मिनट मुझे अंदर लगे document मैंने submit करवाए और तीन दिन के बाद visa जो है मैं दुबारा वापिस गया consulate और मुझे visa मिल गया sticker visa होता है इक चीज यह भी है कि अगर आप travel history बना रहे है तो I think यह Egypt का visa आपको apply करना चाहिए पहले ही तो इसकी cost बहुत कम है second यह sticker visa है तो sticker visa की worth होती है और आपको किसी भी agent के पास जाने की ज़रूरत नहीं है आप अपना visa यह वाला Egypt का खुद apply करे है दुबई से मैं पाकिस्तान से बात नहीं कर रहा है मैं दुबई में मेरे जितने भी पाकिस्तानी भाई इंडियन भाई और दूसरी नेशनल के भाई है मैं उन से बात कर रहा हूँ अगर आपने आज Egypt का visa apply कर लिया तो यह होगा कि next अगर आपको Turkey का या फिर Europe का कहीं और का visa apply करना होगा तो आप खुद ही करोगे क्योंकि आपको experience हो जाएगा इससे अगर आपको कोई भी question है नीचे comment section में आप मुझे से पूछ सकते हो या फिर आप मुझे इंस्टा पे message कर सकते हो follow करो मुझे इंस्टा पे और visit करें Egypt को thank you so much guys I hope कि ये वीडियो आपके लिए helpful रही होगी तो मिलते हैं मरी next वीडियो में तब तक के लिए अपने बाई अपने दोस्त कभी राजपूत को इजादत दे अपना ख्यार रखे अलाहाफीज